वह हलो गाईज आम रिखी एक यूर्मोश्ट विलकम टो यूट्यूब चैनल निर्मला निर्वान क्लासीस आज की वीडियो में हम लोग जो हिमाले कुछ उपकीजिक के पहले वीडियो में देखा था हिमाले के बारे में आना था आज हम लोग जानेंगे कि जो हिमाले है जो की जानते हैं आप भारत के पस्टी में नंगा परवत से ले करके जो पुर्वी भाग है नामचा बर्वा तक मतलब नंगा परवत पहाड से ले करके नामचा बर्वा पहाड तक जो है यह हिमाले की स्रेणिया इस प्रकार से अलग अलग है आज लोग चानेंगे कि इन पर वर भर द्ग बहुत फोट इस प्रकारा किया गया है मतलब कि जो हिमाले प्रवत है इस मरें का प्रकृति कहले चो है एक प्रकार किया गया है तो आप देखें यहां पर जो आप देखते हैं यह चार लाइन जो ब्लेक है बुलू फिर रेड ब्लेक है यह अलग-अलग स्रेणियों को हमने इसमें बताने का प्रयास किया है तो यह चुकी भारत में जो हिमाले परवत का विस्तार है वह आप जानते हैं कि पांच लाख वर्ग किलोमेटर से ज्यादा है जो पांच लाख वर्ग किलोमेटर है इससे ज्यादा का विस्तारित छेतर है किसका तो हिमाले परवत स्रेणियों की और क्यों नहीं होगा आप जानते हैं कि यहां से पाक उक्यूपाइट कस्मिर से आरम भो करके यह जो है नामचा बरवा परवत तक है तो यह इसमें जो है है हिमाले परवत की अंतरगत कई समानता थेנिया जो उत्तरपस्छीम से उत्तर पुर्व की और फ्हाली हुगी है यह दोढ़त कैसे फ्हें चालिएया अलेकर… उत्तर पस्चीम से लेकर है ना उत्तर पस्चीम से लेकर उत्तर पूर्व तक फैली हुई है उत्तर पूर्व तक फैली हुई है तो यह जो है हिमालय का विभाजन भी अगर आप कीजिएगा तो यह इस द्रिश्टी कौन से भी होगा कि जो उत्तर पस्चीम से लेकर के उत्तर पूर्व तक हिमाले का विभाजन है वह किस प्रकार से देखिए चुकि यहां छेद्र जो नंगा परवत है यहां आपका उत्तर पस्चिम में है अगर आप यहां पर खड़े हैं या मैप को देखिएगा तो सबसे उपर का पोर्शन क्या होगा उत्तर होगा यह वाला इसलिए उत्तर पस्चिम से यह जो है पूर्वी भाग हुआ तो अगर आप यहां से पूरा उत्तर हो गया नीचे दक्षिन हो गया तो यह उत्तर पूरव भाग हो गया और यह उत्तर पस्चिम हो गया उत्तर पस्चिम से उत्तर पूरव तक उत्तर पस्चिम से उत्तर पू क्वान का सकते हैं उत्तर से दक्षिन जो है यह विखाजन हीमालय का हमाले का उत्तर से दक्षिन जो है इसको चार प्रकार से तो है जब आप उपर से बढ़िए yeah तो सबसे पहले उतर पहले जो सबसे पहले आपको हिमाले यह वह आ पार हिमाली रूप में जिसको कायाता है ट्रांस मएले पार मेले या ट्रांस हिमाले ट्रांस का अर्थ होता है के पार यह जो ट्रांस है इसका मेनिंग होता है के पार तो पार हिमाले मतलब जो हिमाले के पार वाला जो आख से आप देख नहीं पा रहे हैं छिपित रूप से वह जो है आपका ट्रांस हिमाले या पार हिमाले का लाएगा जो की आपका सबसे पहला विभाजन जो और ये बात भी है कि जैसे हिमालय की जो समानतर स्रेणिया है वह उत्तर पस्चीम से लेकर उत्तर पूरव तक फैली है अब इन्हीं स्रेणियों में अलग-अलग को ही ब्रिहद हिमाले भी कहते हैं हिमाद्री हिमाले भी कहते हैं और सर्वोच हिमाले भी कहते हैं तो यह तमाम नाम महान हिमाले ब्रिहद हिमाले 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 सर्वोच हिमाले यह सब एक ही है तो जब दूसरा दूसरा स्रेणी जो होगा वह आपका महान हिमाले ब्रिहद हि सबसे बाहरी सबसे जो उत्तर से आप दक्षिन की रपागा तो यह चार स्रेण आपको जो है पार करनी होगी अभ यहां पर आजे इस मैप में चुकि इसमें बहुत और इसके बाद दो रेडवाली है यह तीसरी लाइन लगू हिमालरय वह यह सबसे बाहर हरी चौथी ऐन में स्रेड़ी के यह इसी लोग रहने बोलते हैं तो इस तरह से हिमालही का उत्तर से दक्षिन विवाजन उत्तर से दक्षिण इंक करना है उत्तर से दक्षिण गरुज करता है कर देती है तो प्रकिर्टिक विवाजन या भौक्तिस भीवाजन या उततर से जो हमालक होगा। तो यहां तक तो आप यह इस बात को समझ गए कि हमाले की प्रकृति जो है। या हिमाले की जो भौतिक विभाजन है वह किस प्रकार है और किस किस तरह से है तो अब अगली वीडियो जो इसके बाद आएगी उसमें हम सबसे पहले जो है पार हिमाले अर्था ट्रांस हिमाले को बताएंगे इसके बाद दूसरी वीडियो में महान हिमाले को फिर तिसरी में देखिएगा तो पार हिमाले यहां तो यहां तक तो आपने समझ लिया कि जो हिमाले की चार स्रेणिया है जिसको उत्तर से दक्षिन विभाजन करने पर वह चारों सर्णिया आती है है ना पार हिमाले महान हिमाले लगू हिमाले और सिवालिक हिमाले यहां तक या फिर आपका स इस साथ की तरह कौन साहे हैं एक ब्रिटिस भूगर्व सास्त्री थे हैना जिसका नाम था सिढनी बुराड में और पुराड इन्होंने जो है है ना पिए एक बिटीश भूगरव सास्त्री हुए सिडनी बुराड इन्होंने सुडनी बुराड साफ़ Doblin यह एक बुगरव सास्त्री थे इन्होंने हमाले को जो हुमालों हमाले का जो है फ्रादेसी कुल Kem做 और किया पस्टीम से पूर वी भाजन किया मतलब की प्रादेस कि वाजन मतलब हुआ की जिस जल्गी हमाले एक लंबी प्रवस्रेणिया है वह बहुत सारी विचे का पर माले तक यहां से expecting पंजाब को यहां यहां से तरह तक हुट अब प्रदेश के पहले जो आपने विडिद्खा उसमें उस में उसमें उस लगुह ले और देख लिया अबचु देखेंगे यह प्रादेसिक वाजन देखेंगे ही मालले का और किस तरफ से किस तरफ पूरव ses पस्टीम उत्तर से दख्चिन हमने बता दिया पूरव से पस्टीम क्या होगा आप है ना यह पस्टीम से फॉरी पस्टीम मतलब पस्टिम में हम खड़े हैं पुरव की तरफ जा रहे हैं यह पस्टिम का भारत का पूरव की तरफ बढ़ेंगे तो जैसे ही पस्टिम से पूरव पर भढ़ेगा तो पहला जो यहां दंकAd حं लेंकर के तरmostरा के यहां तक आपको कहेंगे इतनाесा कुमाओं ह meatballs और इसके बाद यहां से नेपाल वाला जो है यह इसको नेपाल-मले और यहां से यहां तका छेतर है यहош명 अस्थम hints मले इस तरह से पंजाब महाले यह नेपाल विधार अपनलब की किसी नहीं किया तो यह उसताश्टा कि और यह हो प्रादेसिक्हाण प्राजिक भुखंडों के अधार पर जो है हिमाले का विभाजन कर दिया तो सबसे पहला पार्ट क्या गया पंजाब हिमाले जो पंजाब हिमाले जो है वह पंजाब हिमाले में है इसके बाद दूसरा पाटा कुमाव हिमाले कुमायू हिमाले में क्या किया तो यह जो 320 km outta 320-150 में यह जो कुमायू हिमाले सबसेट रहे क्या इसके बाद रहे हिमाले कजोटा पार्ड है सबसेट गमागाव हिमाले को प्रोड़ै क्या काली नदी तर जो है कुमायू हिमाले हो गया उसके बाद कुमायू हो गया देखिए यहां से यहां कस्मीर हो गया यहां से यहां तक नेपाल हिमाले अब नेपाल हिमाले में जो है आपका नेपाल हिमाले में 800 किलोमेटर नेपाल हिमाले जो है 800 किलोमेटर लंबा और सबसे लं सतलाज से काली नदी और काली नदी से ले करके कहां तक तिस्ता नदी तक है ना काली नदी से तिस्ता नदी तक यह जो है नेपाल हिमाले का छेत्र हो गया और इसके बाद नेपाल के बाद कशेतर जो है वह असम हिमाले है कौन सा है असम नेपाल हो गया नेपाल हिमाले 800 देख रहे वहाँ आपका असम में हुआ तो इस प्रकार जो है सदनी बुल्राड जो एक अंग्रेज भुगर्व सास्री थे उन्होंने इसका विवाजन किया तो यह हिमाले का प्रादेशिक काल आता है यह पस्टिम से पुर्वाधान काल आता है और जो वो हमने बताया इसके पहले आपको उत्तर से दक्षिन्व विवाधन कि सबसे पहले जब उत्तर स्झी बाइस करेंगे तो पहली सने जो होगी वह ठांस HISमाले की दूसरी समेच है तहि下 उसको आप कह सकते हैं यह लेकिन यह क्या है यह बाज Stevens है और यह सब करना है यहां नंगा परवत वुह बात हमने कारता है Labs पंजाब हिमाले अभी यहां से यहां तक पंजाब हिमाले में कौन कौन से चीज़ें आएंगी वो फिर देखिए कुमायों हिमाले में तीन है देखिए बंदर पूच परवत जो है ना बंदर पूच कामेट और नंदा देवी यह तीनों परवत जो है आपका किसमें आ है कुमाय हमाले में फिर आईएगा आप नेपाल हमाले नेपाल हमाले में जो है देखे कितना है एक दो तीन चार पांच छे साथ परवत है सबसे पहला है धौलागरी परवत अनपूर्णा मंसालू गौरी संकर छूयू और एवरेश्ट और मकालू इन साथ परवतों को हम बनेगा पंजाब हिमाले कुमायों माले नेपाल हिमाले असन माले बस धायर देगे रखिए हम इसको एक एक करके या backyard हो गया सबसे पहला ट्रांसहिमाले या जिसको आप ट्रांसहिमाले हमाले का है धार पर तो भुहुआ गर्टिक अधार पर एकरतिक अधार पर है ना या फिर भौतिक अधार पर और चार हो गया प्रादेसिक विवाजन है ना यौ्ट पहले हम हमाले की भू आकरतीक विवाजन या हिमाले का भौतिक विवाजन कहते हैं उस चारों को रखेंगे मतलब सबसे पहले आज के बाद जो वीडियो आएगी वहां किस पर होगी सबसे पहले ट्रांस हिमाले पर होगी है ना उसकी बाद ब्रिहत हिमाले पर होगी या महान हिमाले पर जिसको कह सकते हैं और तीसरा हो